कॉन डॉन बिल्कुल शुरू हो चुका है और आप से ठीक 20 दिनों के बाद कोलकता कारपोरोशन में किसकी बोड बनने वाली है क्या वो टीमसी की बनेगी या फिर अन्य पार्टी की इसका फैस्टला हो चाएगा और अभी से तमाम पार्टी के जो कैंडिडेट्स है हाला कि भ एक्षन में उठ रहे है अमिरुद्दीन बॉवी हम उनसे बात करेंगे अमिरुद्दीन बॉवी से कि इनका क्या एजेंडा है पिछले 11 वर्ष से वह चववन नंबर वाट को समाल रहे है आने वाले पास साल अगर वो जीते तो उनका क्या रोड मैप रहेगा बावी साहब अब यह बता है कि 2010 में पहली बार आया थे अबू सुफ्यान को अरा करा है अलएक उस वाक भी बहुत कांटे का टक्कर था इस बर क्या लगता है कांटे का टक्कर होगा या फूली फूल बिचा आपके लिए रास्ते में देखें इलेक्शन होना चाहिए एलेक्शन में कोई किसी को कमजोर नहीं समाज शुद्र आण मैं 10 साल से में कॉंस्लर हूं पर्टायव अर्मूजे फिर से भरोसा करके टिकेट दिया है ममता बैनेर जी अच लॉज का मैं शुक्रिया प्यादा करता हूं। जो ये उमीद करता है कि मुझे ये ये तिसरी बार जो है टिकेट दे के फिर से नौमिनेट किया है और मैं यह नहीं समझता कि मेरे अगेंस में कोई नहीं है अगेंस का मुराद ये होता है कि पब्लीक जो है कब किसको किस बिना पे वोड़ दे ये पब्लीक पर है CPM का कैंडेड है कॉंग्रेस का भी होगा बीजेपी का भी होगा जी कोई दे या ना दे में उसके निर्दल भी होगे जी मैंने जो काम किया है पांस साल 2010 में जब मैं पहली बार जब आया था उस वक्त हमारी गौवर्मेंट नहीं थी हमारी गौवर्मेंट 2011 में मम्ताव एने जी का परना एक साल पहले मैंने एलेक्शन लड़ा और अवाम ने भरुशा किया और मैंने हेवी बेट कॉंसिलर को मैंने हराया विदाइक भी थे और उसके बाद जो है पब्लीक तब भी हम पर भरुशा की और हमने उनके ओपर खड़ा उतनने की कोशिश की वो पांस साल में मैंने कॉमपैक्टर मशीन दोदो कमपैक्टर मशीन बठाया था एक हाती बगान में और जोड़ा गिर जाना उसके बाद उससे पहले उसी दौरान में मैंने आपको कॉमिनिटी हॉल बनाया कलकत्ता में कहीं कॉमिनिटी हॉल नहीं था मेरे वार से पहला सुरुआत पहली सुरुआत उसके बाद मैंने टोटो गारी को कॉमपैक्टर में डालने के लिए टोटो गा में उसी 5 साल में 2010 से लेके 2015 सबसे पहले 14 आपने देखा होगा यह जो भी रूपा वाला बना रहे हैं मेरे देखके ही उन्होंने आके मुझसे पूछा कि यह कॉंसे आपने कैसे सोचा हमने का यह गरीब लोग हैं जिनके घर में फ्रीज नहीं है रिक्से वाला ठेला वाला भेद भाहो नहीं है तो हमने वो ठंडा पानी का मसीन बढ़ाया मेरे देखके पूरे कलकत्ता में बना इसी तरीके से हमने अपने इलाके में कई काम 2010 से 2015 में मैंने किया पानी का आपको पंपिंग स्टेशन बना उसका आवाज भी मैं ही उठाया था बोरो में और पंपिंग स्टेशन बना उसके 21 कोड का पहला फंडिंग हुआ था माइनेटिस के फंड से उसके बाद सोबंदा को बोल के वहां एक्सेंशन जब काम स्टार्ट हुआ 2015 में वो कंप्लीट हुआ दो दिन पहले इनाउग्रेशन हुआ वो लगभग उसका खर्च आ गया 32 कोड पे आज भी बोरो सिक्स के कॉमेटी में वो मेरा अभी भी रेजिलेशन किया हुआ है अमिर उद्दिन बोबी कही आवाज उठाया हुआ है और मैंने मियोर को बहुत रिक्वेस्ट करके हमने इस इलाके में जो पब्लिक पानी की किल्ण थी उस वक्त भी 2010 तक सीपीम का गौर्मेंट रहते वे सीपीम का बोर्ड भी था पानी ये हाती बगान ये सामने देखेगा आज भी ये पंपिंग स्टेशन मौजूद है ये प मेरे आने के बाड़ ये पंपिंग स्टेशन बना इस इलाके मेरे इस तरह का जितनी भी वें डूरिंग थी हमने बन ani सब जगह में मीठा पानी का मवस्ता किया तो लोहूँ को क्या चाहिए अमन, सुकून, सांती और कॉर्पोर्शन का रास्ता, लाइट, पानी, बात्रूम, बात्रूम का दर्वाजा, आईपी, मैं आ रहा हूँ, 2010 से 2015 में मेरे ये काम रहा, उसके बाद 2015 में पाटी ने फिर नॉमिनेट किया मुझको, मैं उसका बाद फिर से आया, उस वग मैंने वा उसके बाद ये मैंने बोला था कि पांच साल में पांच स्कूल बनाएंगे, हमने अपने वाड को पहले पांच साल में जो कमी थी, कॉर्पोर्शन की, उस कमी को हमने दूर किया, उसके बाद मैंने डेवलप का काम में मेरा माइन गया कि डेवलप में काम करेंगे, तो साल में मैंने आप देखा होगा अंजुमन 31 नंबर मुफिद उस्लाम लेंग 16 नंबर हाती बगान अंजुमन की जगह है मुफिद उस्लाम लेंग कंप्लीट हो चुका है हाती बगान में काम अलड़ी बहुत प्रोसेस में है उसके बाद साउथ कुप्सिया में जस कठा जमीन कि उसको बॉंडी वाल कराया वहां पे गुरु भिखता था और कॉर्पोशन का गाड़ी रहता था चमड़ा वहां पर इस उखाते थे लोग कबजा करके बाइटे थे उसके बाद मैंने वहां पे बॉंडी करवाया अपना 440 मीटर लाया अंजुमन के नाम से उसके बाद ट स्कूल बंद है प्राइमरी सेक्शन नहीं चालू हो पा रहा है मगर वह हमारा इंफरस्ट्रक्चर रेडी है स्कूल के लिए हाती बगान 16 नंबर टेनिन का केस चल रहा था अंजुमन में इससे पहले भी कही लोग रह चुके हैं उन्होंने ये सोचा नहीं हमने वह खाली कर आके plan sanction कराया G plus 4 का plan मिला है और वो तामीर हो गया G plus 2 का complete हो गया टेनिन को shifting मिलने वाला है तीनी स्कूल चौथा स्कूल आप देख लिए ये सामने में है सरसायात अमात के नाम से प्राइमरी सेक्शन है इसमें 470 बच्चे हैं अभी 470 बच्चे हैं हमारे पास जगा नहीं ह उसके बाद ये चौथा हो गया पंचमा स्वूल जो है ठक्टी नाइन बाई वन सरसेयत अमद रोड वो क्याइटी की जमीन थी उसके पीछे में ये स्कूल बन रहा है लोगों को कन्फ्यूज है कि क्याइटी को बार बार क्यूं नहीं कुछ लोग बोल रहे हैं कि आपने दोबारा से शेला न्याज करवाया है देखें हो चुका था शेला न्याज हुआ था दो हजार बीस में 2020 में क्याइटी की जमीन इंटैक वैसी पड़ी है क्याइटी के बगल वाली जमीन को हमने खरीद कर उसमें जो है प्लैन शंशन करकर उ मैं आपको जहन में डालना चाहता हूं जो लोग गुम्रा कर रहे हैं पॉलेटिस के चक्कर में वह मैं उसको क्लियर कर रहा हूं कि आईटी की जमीन साथ कठा साड़े साथ कठा जगा इंटैक आज भी वैसी है 2010 से पहले एलेक्शन से पहले CPM के यहां कॉंसिलर अन्हेता ने सिला नियाज किया था वो सही कह रहे हैं सिर्फ वोट लेने के चक्कर में कि दुबारा 2010 में अमीर उद्दिन बॉबी नहीं आया जो CPM के कैंडियेट वो जीत किया है वोन ने politics किया था मैं politics नहीं किया 2010 से पहले जो है election का एक हपता पहले सिला नाज हुआ था लोगों को बेखू को बनाने के लिए उसमें कोई काम नहीं हुआ था ना कोई रेश्टी हुआ था ना कोई संशन हुआ था मैं चैलेंज हो के बोल रहा हूँ यह उनके पास हुआ हुआ है तो मुझे कागज लाके दिखाए और अब आवाम को दिखाए उसमें क्या हुआ था 84 लाग रुपीज एडुकेशन डिपार्डमेंट ने क्याइटी डिपार्डमेंट को पैसा दिया था कि यह जमीन को स्कूल बनाया जाए बस इतने ही रुपिया टांजेशन हुआ उसी में सिला नियाज कर दिया गिया इल्लीगली उसमें इनागरेशन किया गिया वोट टानने के लिए मैंने वो जमीन को अभी तक इंटाएक अभी तक कुछ नहीं किया उसके पीछे वाले जमीन उसके बगल वाले जमीन को सारे च्छे खटा जमीन है उसमें मैंने प्लान शंशन करा है ना वहाँ पर ही कोई इनाउंस किया था कि सरसयाद स्कूल बने ना वो गौर्मिन की जगा है गौर्मिन अपने तरीके स्कूल बनाएगी अपना नुमैंदा अपने टीचर रखेगा अब वो बिंगॉली मेडियम होगा इंग्लिस मेडियम होगा निकल चुका है काम चालू हो चुका है और लोग जो गुम्रा कर रहे हैं अल्ला ताला उसको अज़र उपर में देगा दीन में भी देगा दुनिया में भी देगा सब वाड में बॉबी साब केमसी का अंग्रेजी मेडियम स्कूल है आपके वाड में इसका क्या आला है हमारे वाड में इंटाली अकेडमी स्कूल वो बिंगॉली मेडियम था आज भी देड़ सो बच्चा हैं और देड़ सो बच्चा हैं इंग्लिस मेडियम स्कूल को हमने तबदील करने की कोशिज की और English medium स्कूल हो गया उसके बाद ये pandemic हो गया बच्चे के तादाद नहीं बढ़ें लोहों को मालूम भी नहीं है मगर वो English medium convert करके मैंने बिंगॉली से English कर दिया है और second language बिंगॉली रखा है बिंगॉली को मैंने खत्म नहीं किया और first language बिंगॉली को तब्दील किया गया अब pandemic खत्म हो जाएकर स्कूल चालू हो जाएकर इंशालला वहां पर भी ये तादाद बढ़ेगी तो मेन मामला आज नहों का रुझान है कि हमारे बच्चे English medium school में पड़े तो इंग्लिस मेडियम क्या यह होना बहुत जरूरी है middle class गरीब तक्ते के बच्चे जो है वह पढ़ नहीं पा रहें महगाई के वज़े से आफोड नहीं कर पा रहें इसी वज़े से आप किसी भी English medium school में चले जईए देढ़ हजार दो हजार रुपया मंतली फीर तो देढ़ हजार दो हजार में आदमी कमाएगा क्या खाएगा क्या उनके घर में दो बच्चे हैं तीन बच्चे हैं चार-पांच हजार रुपया च मसला हाल हो सकता है बहुत सारा उनको आराम दे पहुंच सकता है एक सवाल मैं करना चाहरा हूं कि आपने भी बताया कि 2010-15 तक आप पहली बार कॉंसला तो बेसिक काम नहीं हुआ था बुन्यादी काम आपने वो किया पंदरा के बाद 20 21 एक साल तो कोबिट चला तो आपने इ के लिए गामिर दिन वोभी क्यों देखे 20 नंबर नूर अली लैन में एक जगा है अंजुमन मुफिद उस्लाम और 35 31 मुफिद उस्लाम लैन है 31 बन चुका है इंशालला मैं जीत के आया तो सब से पहले मैं 35 को तोड़ के उसको बनाऊंगा और 20 नंबर को मैं यहां बन चुका और दोनों के उपर में एक प्लाय ओवर में डालूँगा एक दुस्य से कनेक्ट कर दूँगा तो यह स्कूल का प्राब्लम सौल बीस नंबर नूर अली लैन जो है वो जगा मेरी प्रॉपर्टी फ्री हो जाएगी मैं वहां लौ कॉलेज मौम ए मौफिद उस्ला बन चाहा तो मैं जरूर करूंगा इंप्लोइमेंट के शेतिर में क्या कुछ किया है क्योंकि जॉब मुसल्मानों में या फिर लोगों में इस वक्त जादा बहुत ज्यादा है उसके लिए आपने कुछ ऐसा कुछ किया देखे ये तो मैं नहीं बताऊंगा सरकार का हम है ले तरह से भी मामला है और जो भी मेरे इलाके में जो लोग जुड़े हैं मैं कोशिस करता हूं कि वह जॉब्लेस ना रहे है आज ये क्राइसिस दूर हो गया जो स्मॉल स्केल इंडस्टीज हमारे हैं चपल कर खाना बहुत माना जाता है आज 50% कर खाना बन हो चुका है और लो अपने एलाके के जो लोग बेरोजगार हुरहें उसके मद्दनज़ लगतें मैंने बहुत सारा इस सरह का काम किया है लोहँ को कही न कहीं प्राइवेट जॉब लगाया है इस तरह से बहुत तरह का काम हुआ है औरन लोग कर रहे हैं अब तक चला पा रहे हैं पगंभीर आर मैं बता रहा हूं 2010 में जब आया था वह गौर्मिन सीपीम की थी 2011 में जब सीपीम की गौर्मिन चले गई ममता बैनेर जी का एक बार था बदला नहीं चाहिए बदलाओ चाहिए था और उन्होंने अमन सांती का पैगाम पहुचाया था और 54 नंबर वाड में यह लाल किला के प नेता यहां से निकले बिलकुँ बिलकुँ और थे मगर एक आदमी यह 11 साल में एक आदमी पार्टी मिम्बर ने एक तपड़ काने नहीं दिया मैंने नहीं तो कितना खून खराबा होता मैं रात एक एक बई रात तक सीपीम वाले को मैंने बचाया इसलिए कि 2010 में जब मैं आया था किसी के माथे पे नहीं लिखा था यह सीपीम को भोड दिया या कॉंग्रेस ने बोड दिया यह टीमसी ने बोड दिया वो इंसानियत के नाते में भोड वा और जो लोहों को जो यहां के कॉंसलर थें उनको हरा कर मुझको भरुसा करके भोड दिया तो यही लोग भ मारखानाची यह सीपीम के दौर मेरा है कि घर तुटता था और दो-दो मैना तक वह घर से बाहर आता था मैंने कभी यह अपने चववन नंबर वार्ड में यह होने नहीं थिया एक दम कैसे वोट होगा बिल्कुल उनको जला सभी पर्मिट नहीं करते हैं पूरा कैप्चर कर लेते हैं इस तरह का बात आप आप जाहिए जाके देखिए एलेक्शन में मैंने 2010 से 2011 2014 2015 2016 2019 2021 मैंने छे एलेक्शन लड़ा है 11 साल में एक भी आदमी ऐसा नहीं हो कि पार्ड में नहीं बैटा हो आपकी पार्टी जीती है जीती नहीं है यूज वोट जीती है उसका कारण यह पता जा रहा है कि आप ओपोजिशन के इतना डरा धंका देते हैं उनके लड़के उनके वरकर दर स क्याम मेली रहते हैं वो तो मेरा मोहबद है कि वो लोग जो है अपनी पार्टी छोड़कर मेरे पार्टी में आ रहे हैं और जाके मैं एकलाग और मोहबद में मिझे बोलना ना पड़े यह इसलामीक तरीका है जो मैं इसको यूज करता हूं और लोग नरम होके इस जीसको मा अमिर उद्दिन बॉभी और ममता बैनेर जी के छित्र में आके वो सुरक्षित मेसूश करते हैं और यह सोचते हैं कि नहीं यह एखलाग वाली पार्टी है अमन शुकून वाली पार्टी है इनको यह जोड़ा जाए इनको रखा जाए जो के सुगों से हम लोग रह सेकें य वो भी डेवलप कर रहा है और काम कर रहे हैं आखरी सवाल बहुत समय आपने आप में दिया बहुत बहुत शुक्रिया मुझे पता है बहुत मस्रूफ है एलेक्शन पर चाहिए चोवन नंबर वार्ड के लोगों से आप क्या कहना चाहेंगे कि आपने 2010 में भरोसा किया 2015 में भ मैं पांच स्कूल बनाएंगे इंशाला ही पिशला पांच साल में मैं आपको बताता हूं यह पद्दोपोकर यंग उनाइटेज सिसाइटी ये सामने दिख रहा है यह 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 जगा को मैंने सेंशन कराया है पाक से इसमें इंसाला हमने 3000 स्कवर्विट का एक एक फ्लोर है 25 लाक रुपिया मेले से मैंने लिया है। इमपी फ़ण से भी लूँका इसमें डेवलब होगा इसमें सुमिंग कूल होगा इसमें एडूकेशन का काम होगा। जो हमारे बच्चियां अंजुमन स्कूल से निकलती हैं छे हजार बच्चियां है। वो डिमलाईज हो जाती है क्लास्ट्वल के बाद, उनको ना बंगला आता है ना इंगलिस आता है, उर्दू मेडियाम में पड़ी हुई हैं, उनको कॉंपिडेंस लेबल उनका लो राता है, इसलिए वो कॉलेज नहीं कर पाती है, यहां सपोकेन इंगलिस करेंगे, यहां बं तो उन्हें जिजग नहीं रहे कि उनको कम तरी नहीं हो कि हमने इंग्लिस नहीं बोलना आता बंगला नहीं बोलना आता वह बोड़ली फेस कर सके और अपने एड्यूकेशन को आगे ले जाए इस तरह से यह प्रोगाम है पहला तुसरा मैंने बोला लॉक वालेज तीसरा मैं बोला हूं कि आठ नंबर ग्रीश चंदबोस रोड में कॉमनेटी हॉल के बगल में एक जमीन है और ने संशन कर दिया एलेक्शन एनौन्स होने के वज़े से वहाँ डालेसिस इनिट होगा इमर्जंसी इनिट होगा और उसमें एक छोटा में यह संशन हुआ है जो डालेसिस सिर्फ कम पैसे में पीपीपी मॉडल में होगा वो अलड़ी जैसे मियोर क्लिनिक बनाया गया है साथ में यह भी संशन हुआ है तो मियोर से मैंने रिक्वेस्ट किया था मियोर बोले बवभी एलेक्शन के बाद उसको करेंगे तीन यह मामला हुआ और हमारे मैदान को आपन पन में अच्छा जहां खड़े हैं अच्छा एक रूप उदर देखिए वहां फुटबॉल ग्राउंड है वहां बच्चे खेल रहे हैं बगल में मैंने पद्दो पोगर यह कलब है उसके पीछे में मैंने होकी का स्टेरियम बनाया है जो बच्चियां वहां पर टेनिंग ल करना चाहती है घर से निगली अपने मौले में पार्क है सुबह में मौनिंग वाक होता है कम से कम फजर के बाद से यह पार्क चालू होता है और इसकी ग्रिनरी देख लिए यही इसकी खुबशूरती है मैंने वहां दो टॉयलेट बनाया इंडियन वेस्टन वो प्लस उनके जो है यह प्रोगैमिंग है लोग यह समझ रहे हैं कुछ बदमास लोग ऐसे हैं वो चाहते हैं कि इलाके में डिवलब ना हो औरतों के लिए भला ना हो जो सीपीम के कुछ लोग है यह अपवा उड़ा रहे हैं कि मैदान को कबजा कर दिया गया है और यहां बच्चे नहीं ऐसी कोई प्राब्लम नहीं है मगर इस जगा का मोहल चेंज किया मुस्लिम मासरे में यह बहुत बड़ा शिकायद रहता है कि कोई भी चीज़ बने उसकी मेंटेनेंस नहीं होती उसका देख बाल नहीं होता बनने का तो बन जाता है मगर आज देख लिजे दो साल हो गया यह पार्था है यहाँ यहां का बीने के लिफने मैंने बना आया तो यह इस तरह से हैं यहाँ जीन बी होता यह लेड़ी स के लिए जीम चालू करने वाले यह शारा चीज कह gefährशह बना हुआ कि लोग यह आते हैं और रहर लेडिया खास के लेड़ीं तो मैं केमरा में उसको देखा है किस तरह से बच्चे पार्क में खेल रहे हैं और इस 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 अब फिटी फॉर कांसिलर या फिर इस निमें देखिए आप बच्चे अभी भी फुटवाल रहे हैं सारे चीज यह दिख रहा है इतना बड़ा ग्राउंड है लेकिन बबी साथ इसमें आपने घास लगा दिया ग्रीनेरी वह भी वी वैसे है नॉर्माल तो उसके उससे क्या बेरुखी चाहता है घास बच्चे जब खेलेंगे घास नहीं रहे पाएगा यह दीन भर में यह समझ लिए बारा घंटा यह पार् पार्क नहीं है यह पच्पन का पार्क है मगर स्पीशूदा का मैं सुकुर गुजार हूं तो उन्हों ने जो है यह यह पार्क बनाने का पर्मीशन दिया और इसके अच्छा महौल में हमारे दो तरफ यह दोनों काम हो रहा है और इसमें लोगों को गुम्रा करने की जो पानी देना पड़ता है घास अपडेट रखने के लिए पेड़ पौधा में इसी वजह से शाम में नहीं चालूगी है मुझे रिक्वाइर्मेंट होगा तो मैं अगर आपसे अपील करेंगा अप्रोच करेंगा तो साथ तो मैं साम में चालू करो बहुत सारे लोग सुबह स और हेविवेट में ता जो अपने काम के लिए जाने जाते और इतना काम इनोंने बताया है कि मेरे मेरे जहन में बहुत सारी बाते नहीं है इन्होंने 2015 के चुछनाव में इन्होंने लोगों से यह अपील किया था कि हम जीतेंगे तो पांच तालेमिया अदारे देंगे सब इन्होंने दिया 2021 में अगर यह जीते है तो लॉग देंगे डिलेशिस सेंटर देंगे मेर्स जो होता है जो मेडिकल सेंटर उस टाइप का बहुत सारा यह इन्होंने खोल दिया है अब देखना है कि उन्लीस तारिक को इनकी बातों पर यहां के लोग कितना भरोसा करते हैं क साथ हम फिर मिलेंगे फिर किसी वाइड में किसे अगरे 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 अगरे